मुख्यमंत्री nitish kumar और उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav के बीच बढ़ती हुई दूरियों की झलक शनिवार को साफ दिखाई दी। बक्सर में आयोजित पर्यटन विभाग के कार्यक्रम में nitish kumar और Tejashwi Yadav दोनों को जाना था, लेकिन Tejashwi Yadav के यहां नहीं जाने की खबर सामने आई। nitish kumar पटना से बक्सर के लिए रवाना हो गए, लेकिन Tejashwi Yadav यहां कार्यक्रम में नहीं आए। बिहार पर्यटन विभाग द्वारा बक्सर जिला अंतर्गत ब्रह्मेश्वर स्थान मंदिर के विकास कार्य फेज एक का उद्घाटन और फेज टू का शिलान्यास कार्यक्रम होना है। मुख्यमंत्री nitish kumar इसका शुभारंभ करेंगे। वहीं कार्यक्रम की अध्यक्षता उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को करना था। कार्यक्रम में अति विशिष्ट अतिथि के तहत केंद्रीय मंत्री अश्विनी कुमार चौबे, विशिष्ट अतिथि राज्य में मंत्री मोहम्मद अफाक आलम सहित विधायक शंभुनाथ यादव को रहना है। लेकिन अब तेजस्वी ने इस कार्यक्रम से खुद को अलग कर साफ कर दिया है कि उनके और nitish kumar के बीच सब कुछ सामान्य अब नहीं बचा। एक दिन पहले भी nitish kumar और तेजस्वी के बीच दूरियां साफ दिखी। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर पटना के गांधी मैदान में आयोजित कार्यक्रम में दोनों पहुंचे। 30 मिनट दोनों साथ मंच पर रहे, लेकिन दोनों के बीच कोई बातचीत नहीं हुई। दोनों एक दूसरे से नजर फेरे दिखे। बाद में राजभवन में राज्यपाल द्वारा दी गई हाईटी पार्टी में भी Tejashwi Yadav नहीं नजर आए। Tejashwi Yadav की कुर्सी खाली दिखी। वहीं Tejashwi Yadav के नाम की कुर्सी पर nitish kumar के निकट मंत्री अशोक चौधरी ने उप मुख्यमंत्री वाली पर्ची उखाड़ कर फेंक दी थी। वे खुद वहां बैठ गए थे। इस दौरान nitish kumar की नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा से नजदीकियां भी दिखी। अब तेजस्वी का बक्सर नहीं जाने का कार्यक्रम एक तरीके से साफ संकेत दे रहा है। केवल कागज पर ही दोनों के बीच गठबंधन है। नीतीश और तेजस्वी के दिल अब टूट चुके हैं। Bureau report, news PR live, Patna.